तो जैसा कि हम अलग-अलग ग्रहों की युतियों के बारे में बात कर रहे हैं, आपके चार्ट में विभिन्न भाव में जब युतियाँ अलग-अलग भाव में हों अलग-अलग ग्रहों की, तो वो क्या-क्या रिजल्ट हो सकते हैं। बुध और चंद्रमा की युति अगर आपके प्रथम भाव में बने तो इसके किस प्रकार के रिजल्ट आपके सामने आ सकते हैं, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा कर रहे हैं। बुध और चंद्रमा अगर आपके लगन में प्रथम भाव में स्थित होंगे तो ऐसे में जातक बहुत करिश्माई व्यक्तित्व वाला होगा। वो हाइट में बहुत ज़्यादा नहीं होगा, थोड़ा बोना या मध्यम हाइट वाला हो सकता है, बट जातक में कुछ हद तक क्वालिटी गुण बहुत ज़्यादा होंगे। जातक करिश्माई होगा, अपने व्यक्तित्व का प्रभाव बहुत जल्दी दूसरों पर छोड़ेगा और जातक में कुछ हद तक बच्चों वाले गुण हो सकते हैं। उसकी एज भले ही कोई भी रही हो, लेकिन जातक कुछ हद तक ज़्यादा चाइल्डिश नेचर वाला होगा। और ऐसे केस में जातक बहुत ही मल्टीटास्किंग होगा, बहुत सारे काम एक साथ करने वाला, और उसकी जो सोच है, सोच और उसके कार्य करने की क्षमता, उसमें बहुत बड़ा एक डिफरेंस नज़र आ सकता है। जहाँ पर जातक की कल्पना शक्ति बहुत ही ज़्यादा हो सकती है, उसको काम करने की स्किल काफ़ी अच्छी हो सकती है, उसको लिखने की स्किल अच्छी हो सकती है, बात करने की स्किल काफ़ी अच्छी हो सकती है। तो ऐसे जातकों में बहुत सारे गुण पाए जाएंगे, बहुत सारी क्वालिटीज़ पाई जाएंगी, और अगर ये जातक इन गुणों का, इन क्वालिटीज़ का बहुत बेहतर इस्तेमाल कर लें तो निश्चित ही ये जीवन में बहुत कुछ कर सकते हैं। बुध और चंद्रमा जब भी लगन में आते हैं, ऐसे केस में क्योंकि चंद्रमा भी काफ़ी शीतलता प्रदान करता है और अगर किसी भी क्रूर ग्रह का प्रभाव ना हो लगन पर तो निश्चित ही ऐसा जातक बहुत ही कूल माइंड वाला होगा, लेकिन चंचल वो अवश्य होगा। चंचल होने का कारण यह है कि बुध साथ हैं तो बुध हमेशा एक से ज़्यादा काम करने एक साथ या कुछ ज़्यादा सोचने के प्रति सतर्क करता है। ऐसा जातक हमेशा दो कार्यों के बारे में एक साथ सोच सकता है या दो कार्यों को एक साथ कर भी सकता है, बट इससे आपका मन केंद्रित नहीं हो पाएगा, ध्यान केंद्रित नहीं हो पाएगा और आप अपनी शक्ति को एक जगह, एक स्थान पर केंद्रित नहीं कर पाएंगे और किसी एक काम में अपनी पूरी स्किल को या अपनी पूरी शक्ति को लगा नहीं पाएंगे। भले ही ये युति आपको काफ़ी कुछ प्रोवाइड करती है, लेकिन थोड़ा सा अगर ये किसी दूसरे ग्रह से प्रभावित हो तो निश्चित ही आपके मन पर काफ़ी बड़ा प्रभाव डालती है। अब बुध आपकी बुद्धिमत्ता को दर्शाते हैं, आपके कौशल को दर्शाते हैं, आपके इंटेलिजेंस को दर्शाते हैं, और जब चंद्रमा इनके साथ आ जाएंगे, इस केस में आपकी बुद्धिमत्ता, आपकी कौशल को आप बहुत बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे आपके ओवरऑल लाइफ में। और ये स्थिति में आप निश्चित ही बहुत ज़्यादा अच्छे गुणों वाले बन जाते हैं और आप अपने गुणों को और ज़्यादा विस्तार दे देते हैं। बुध और चंद्रमा लगन में आ रहे हैं तो जातक में स्पीच की क्वालिटी जो होगी अच्छी होगी, दूसरों से बिहेव अच्छा होगा। लेकिन ऐसे जातक कभी-कभी बोलने में बहुत जल्दबाजी कर सकते हैं या ये इनकी जबान फिसल सकती है, कभी-कभी ये भी हो सकता है। ऐसे जातक कुछ लिखने में बहुत अच्छे होंगे, आर्टिकल वगैरह को राइट करना, किसी बुक को राइट करना, बोलने में तो ये अच्छे होंगे ही होंगे, लिखने में भी काफ़ी अच्छे होंगे।
तो ऐसे जातक शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छा कर सकते हैं, फाइनेंस के क्षेत्र में बहुत अच्छा कर सकते हैं। फिर आपके चार्ट में बुध जिन भावों के स्वामी हैं उन भावों को देखिए, उन भावों से जुड़ी हुई चीज़ों और उन भावों से जुड़े हुए रिश्तों के प्रति आपकी अटैचमेंट बहुत ही गहरी होगी। ऐसे जातकों में संवेदना बहुत गहरी होती है, इनमें चंचलता बहुत ज़्यादा होती है, तो निश्चित ही इनका माइंड थोड़ा डाइवर्ट होगा और किसी भी छोटी सी छोटी बात से भी प्रभावित होगा। और क्योंकि चंद्रमा साथ है, चंद्रमा साथ होने की वजह से थोड़ा सा प्रभाव भी अगर किसी चीज़ का पड़ता है या किसी घटना का पड़ता है तो ऐसे जातकों की पूरी की पूरी लाइफ प्रभावित होगी। अब यहाँ चंद्रमा या फिर बुध की आपको मान लीजिए महादशा आती हो तो उस केस में इनके और भी ज़्यादा प्रभाव बढ़ जाएंगे। यहाँ चंद्रमा और बुध को आपको देखना पड़ेगा, क्या बुध वक्री है। बुध अगर वक्री हो तो इसके प्रभाव और ज़्यादा बढ़ जाएंगे और बुध के वक्री होने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ी चंचलता ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके अलावा बुध अगर अस्त हो तो उस केस में ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आ सकता है आपके लिए, क्योंकि फिर सूर्य से बुध अस्त होगा तो आपका चंद्रमा पर भी इसका पूर्ण प्रभाव पड़ेगा। कुछ हद तक फिर आप बहुत ज़्यादा चंचल नहीं होंगे, काफ़ी कॉन्फिडेंट नजर आएंगे, काफ़ी स्थिर विचारों वाले होंगे, आपका ध्यान एक ही काम पर लंबे समय तक लगा रहेगा, आप कुछ हद तक थोड़े क्रूरता वाले हो सकते हैं। चंद्रमा और बुध का लगन में होना जातक को हर चीज़ के प्रति काफ़ी केयरिंग बनाता है, ज्ञान ग्रहण करने, कुछ नया सीखने के प्रति हमेशा प्रवृत्त रखता है। जब भी ये दोनों ग्रह लगन में होंगे तो ऐसे जातक की पर्सनैलिटी तो अच्छी होगी ही होगी, उसका काम करने का तरीका औरों से बहुत डिफरेंट होगा, उसका काम करने का स्टाइल बहुत ही यूनिक होगा। ऐसे जातक किसी भी फील्ड में एडजस्ट हो सकते हैं जहां पर बौद्धिक ज्ञान की आवश्यकता है, जहां पर बौद्धिक क्षमता की आवश्यकता है, जहां पर कुछ किसी को बताने की आवश्यकता है, या जहां पर वाणी या मेंटल एबिलिटी का काम है, जहां पर फाइनेंस का काम है, जहां पर किसी भी प्रकार की कोई डील होती हो, जहां पर किसी भी प्रकार का कोई बिजनेस होता हो। इसके अलावा चंद्रमा से जुड़ा हुआ बिजनेस करने के लिए एक बहुत ही अच्छी स्थिति बनती है। साथ ही किसी को आप अच्छे से एडवाइस दे सकते हैं। अब यहाँ चंद्रमा साथ आ रहे हैं बुध के, तो ऐसा जातक थोड़ा ज़्यादा हेल्पिंग नेचर वाला बन जाता है। इस केस में कभी-कभी जातक का फायदा दूसरे लोग बहुत जल्दी उठा लेंगे। जातक थोड़ा उदार स्वभाव वाला होगा, हालांकि वो तेज तर्रार होगा, समझदार होगा और हर बात को लॉजिक के बेस पे बोलेगा, बट चंद्रमा साथ आ गए हैं तो निश्चित ही जातक दूसरों के लिए जिएगा। कभी-कभी उसकी लाइफ दूसरों के लिए है, ये आप मान सकते हो। चंद्रमा यहाँ आ गए हैं तो निश्चित ही जातक को बुध को वो स्थिर नहीं रहने देंगे और बुध जो बुध की क्वालिटीज आपको मिली हैं, जो बुध के गुण आपको मिले हैं, वहाँ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन हमेशा आते रहेंगे और उन रिश्तों में भी कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन आते रहेंगे जो बुध जिन भावों का स्वामी है उन भावों से संबंधित जो रिश्ते हैं आपके। इसके अलावा आप ये देखिए कि चंद्रमा आपकी कुंडली में कौन से भाव के स्वामी है, उस भाव की चीज़ें आप में एक्चुअल में होंगी या उस भाव की क्वालिटी, उस भाव से संबंधित चीज़ों को आपको प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा जीवन में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
बुध और चंद्रमा जब भी लगन में आते हैं, ऐसे जातक को कोई बौद्धिक कौशल वाला काम करना चाहिए। ऐसे जातकों के आर्टिस्टिक स्किल बहुत ज़्यादा मजबूत होने, अच्छे होने के चांसेस हैं। ऐसे जातक जितनी ज़्यादा मेहनत करते जाएंगे, जितना ज़्यादा हार्डवर्क करते जाएंगे, उतनी ही इनमें क्षमता और आती जाएगी। साथ ही बढ़ती उम्र के साथ साथ ऐसे जातक बहुत अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। लोगों के लिए कोई भी ऐसी संस्था शुरू कर सकते हैं या लोगों की हेल्प के लिए कोई अन्य कार्य कर सकते हैं। साथ ही साथ ये एनजीओ बहुत अच्छे से चला सकते हैं ऐसे लोग, या कोई भी आप बोल लीजिए शिक्षण से संबंधित संस्था हो, या आपको बुक वगैरह सेल करने का काम हो, या बुक राइट करने का काम हो, राइटिंग करने का काम हो, वो भी आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखने की आवश्यकता है, जब भी आप किसी से बात करते हैं, जब भी किसी के साथ कोई बिहेव करते हैं, लेन देन करते हैं, वहाँ पर आपको ज़्यादा उदारता नहीं बरतनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा उदारता बरतते हैं तो ये आपके लिए घातक हो सकती है, इवन आप अपना लॉस कर सकते हैं। साथ ही ये युति कुछ हद तक आपको बिजनेस में नुकसान भी करवा सकती है कि आप ज़्यादा उदारता दिखाते हैं तो शायद आप अपनी वस्तु को बहुत ज़्यादा महंगी नहीं बेच पाते, या जितना ज़्यादा प्राइस आप चाहते हो उतना ज़्यादा आपको मिल नहीं पाता। तो कुछ हद तक ये आपको इस प्रकार से भी प्रभावित करेगी। बट हम गुणों के मामले में अगर देखेंगे बुध और चंद्रमा की युति को, तो आपको जीवन में काफ़ी कुछ ये युति देगी, बहुत सारी क्षमताएं आपको प्रोवाइड करेंगी, जिनका यूज़ करके आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने जीवन को बेहतर बना सकते हो, अपने जीवन में और ज़्यादा बेहतर कर सकते हो। साथ ही कलात्मकता या कल्पनाशीलता बहुत ज़्यादा प्रोवाइड हो जाती है आपको। तो ऐसे जातक हमेशा कुछ नया सीखने में बहुत अच्छे होंगे। ये एजुकेशनल फील्ड में काम कर सकते हैं, ये एजुकेशन में काफ़ी अच्छे होंगे, बहुत ज़्यादा मल्टी टैलेंटेड होंगे, और ये किसी को भी अपनी बातों से, व्यवहार से आकर्षित करने की क्षमता रखते ही हैं। फिर ऐसे जातक किसी भी काम को बहुत अच्छे से मैनेज कर पाएंगे, बहुत अच्छे से संभाल पाएंगे, भले ही किसी भी प्रकार का कार्य हो। साथ ही ऐसे जातक आपको अक्सर ऐसे फील्ड में मिल जाएंगे जहां पर किसी को कोई एडवाइस देना रहता है, जहां पर किसी की कोई हेल्प के लिए कोई सेवा संचालित हो रही है, जहां पर कोई बौद्धिक कार्य हो रहा है, धन से संबंधित हो, या किसी को कुछ सिखाया जा रहा है, कुछ बताया जा रहा है, ये सब कार्य बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अब आप ये देखिए कि आपका जो सप्तम भाव है उसमें कोई ग्रह तो नहीं है। अगर वो ग्रह होगा तो वो आपके लगन पर दृष्टि डालेगा, जिससे ये दोनों ग्रह प्रभावित होंगे। फिर यहाँ बुध अगर वक्री हो जाता है, उस केस में आपको थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्टी आ सकती है कामों को मैनेज करने में। हालांकि आपको क्वालिटीज़ और ज़्यादा मिल जाती हैं, लेकिन आपको डिफिकल्टी भी फिर काफ़ी ज़्यादा आएगी, आपको बहुत ज़्यादा कार्यों को एक साथ मैनेज भी करना पड़ेगा। तो ये कुछ रिजल्ट रहेंगे जब भी आपका बुध और चंद्रमा युति करके आपके लगन में स्थित हो।